Hello everyone, welcome back to Exam Study Zone YouTube channel. और इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ ऑप्टिकल डिस्क के बारे में कि ऑप्टिकल डिस्क क्या होती है, उसके types के बारे में हम जानेंगे। और भी कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियोस हैं जो मैं अपलोड कर चुकी हूँ, तो अगर आपने वो नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाके डायरेक्टली देख सकते हैं। और अगर इस चैनल की ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, आपको ये वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे जो भी आगे हम वीडियो अपलोड करेंगे आपको उनकी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और जो भी कंप्यूटर से रिलेटेड अभी तक हमने जो वीडियोज़ अपलोड की हुई हैं इस वीडियो से पहले, तो अगर आप वो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से डायरेक्टली जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज की वीडियो को। जैसा मैंने कहा कि हम यहाँ पे बात करेंगे कि ऑप्टिकल डिस्क क्या होता है, तो ऑप्टिकल डिस्क एक secondary storage device होता है। ऑप्टिकल डिस्क का यूज़ हम करते हैं डेटा को सेव करने के लिए, स्टोर करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा डेटा को स्टोर करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि इसकी जो कैपेसिटी होती है, स्टोरेज कैपेसिटी, वो अच्छी होती है। इसमें हम किस टाइप की चीज़ों को, हम क्या-क्या चीज़ें जो हैं यहाँ पे स्टोर करके रख सकते हैं, तो जैसे इमेजेस हो गई, फ़ोटोज़ वगैरह, वीडियोज़ हैं, मूवीज़ हैं, सॉन्ग्स वगैरह, म्यूज़िक हो गया, सॉफ्टवेयर को स्टोर किया जा सकता है, बैकअप फाइल्स वगैरह जो हैं जो हम सेव करके रखना चाहते हैं, तो और भी हैं चीज़ें हैं जिनके लिए हम इनका यूज़ करते हैं। तो इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी होती है वो अच्छी होती है। और ये जो ऑप्टिकल डिस्क होती है ये एक फ्लैट सर्कुलर डिस्क होती है। जो ऑप्टिकल डिस्क होती है वो ऑप्टिकल storage techniques का यूज़ यूज़ करती है डेटा को रीड राइट करने के लिए। या हम इस तरीके से कह सकते हैं कि जो ऑप्टिकल डिस्क होती है इसमें Laser beam का यूज़ करके डेटा को रीड राइट किया जाता है, यानी कि ऑप्टिकल डिस्क Laser beam के यूज़ से डेटा को रीड राइट करती है। और इसमें डिजिटल फॉर्म, यानी जो ऑप्टिकल डिस्क है वो डिजिटल फॉर्म में, डिजिटल रूप में डेटा को स्टोर करती है। और अगर हम बात करें तो जब हमने हार्ड डिस्क के बारे में बात की थी, फ्लॉपी डिस्क के बारे में बात की थी, तो जिसमें ट्रैक्स थे वो को सेंट्रल सर्कल्स के रूप में होते थे, यानी कि कुछ इस तरीके से ट्रैक्स हमें देखने को मिलते थे इस तरीके से जब हमने हार्ड डिस्क में बात की थी। पर वही अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो ऑप्टिकल डिस्क में जो ट्रैक्स होते हैं इसमें has one long spiral track, यानी कि हम कह सकते हैं कि इसमें इस तरीके का एक स्पाइरल शेप में एक ट्रैक होता है इस तरीके का। तो हार्ड डिस्क में को सेंट्रल सर्कल्स के रूप में होता था, जबकि इसमें स्पाइरल यानी कि शेप में, इस शेप में होता है। और इसमें बात करें तो जो ऑप्टिकल डिस्क होती है इसको यूज़ किया जाता है एक portable storage device की तरह, या हम कह सकते हैं कि जो ऑप्टिकल डिस्क होता है इसके एडवांटेजेस के तौर पे हम ये बात कर सकते हैं कि इसकी साइज़ जो होती है वो कम होती है, ज़्यादा बड़े साइज़ में नहीं होता है, या वेट की बात करें तो लाइट वेट होता है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बड़ी कोई डिवाइस है जिसमें हमें बहुत सारे लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, उसका वेट बहुत ज़्यादा है तो एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने के लिए हमें बहुत सारे लोगों की ज़रूरत होती है, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये साइज़ में भी बहुत छोटा होता है, लाइट वेट होता है, ज़्यादा वेट नहीं होता है, ईजी टू हैंडल होता है, मतलब इसको कैरी करना ईजी होता है, इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाना ईजी होता है। जब भी हमें इसको यूज़ करना है, हमने यूज़ किया, उसके बाद हमने इसको निकाल दिया और ईज़िली कैरी करना है ज़्यादा, क्योंकि इसका साइज़ भी बड़ा नहीं है, वेट भी ज़्यादा नहीं है, तो ये इसका एक एडवांटेजेस होता है। अगर हम बात करें एडवांटेजेस की तो ऑप्टिकल डिस्क का ये है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके types के बारे में कि इसके types कौन-कौन से होते हैं। तो एक होता है CD। CD में थ्री types के होता है, जैसे कि आप देख रहे हो CD-ROM, CD-R और CD-RW, और होता है DVD। तो सबसे पहले हम बात करेंगे CD क्या होता है, फिर उसके types के बारे में हम बात करेंगे जो थ्री types के हैं, और उसके बाद हम DVD के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि CD क्या होता है। CD का फुल ने फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, जो कि एक storage device होती है जिसका यूज़ हम करते हैं मूवीज़, म्यूज़िक वगैरह है, या आ, कोई बैकअप फाइल सेव करके रखनी है, सॉफ्टवेयर स्टोर करना है, म्यूज़िक वीडियोज़ स्टोर करके रखना है, तो आ, इन सारी चीज़ों के लिए हम कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि CD का यूज़ करते हैं। इसकी कैपेसिटी की बात करें, स्टोरेज कैपेसिटी की, तो ये सेवन हंड्रेड एम बी तक हम इसमें डेटा को स्टोर कर सकते हैं। CD एक सर्कुलर डिस्क होती है, और अगर हम बात करें तो इसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी होती है वो Hard Disk से कम होती है, पर Floppy Disk से ज़्यादा होती है। ठीक है, Hard Disk Hard Disk से कैपेसिटी कम होती है, Floppy Disk से जो कैपेसिटी होती है वो ज़्यादा होती है, और सेवन हंड्रेड एम बी तक हम कैपेसिटी तक इसमें डेटा स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी ये portable होती है, यानी कि इसको एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाना इजी होता है, कैरी करना इजी होता है, और जैसे हमें इसको यूज़ करना है तो हमने इसको इंसर्ट किया, यूज़ कर लिया, यूज़ करने के बाद हमने इसको निकाल दिया, उसके बाद हमने अपने साथ रख लिया। ठीक है, यानी कि इसको CD ड्राइव में जब भी हमें इसको यूज़ करना है हमने इसको इंसर्ट किया, उसके बाद इसको निकाल लिया और अपने साथ रख लिया। तो ऐसा नहीं है कि इसका बहुत ज़्यादा वेट है या कैरी करना आसान नहीं है, एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाना आसान नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं है। जब भी हमें इसको यूज़ करना हमने यूज़ किया, उसके बाद हमने इसको रख दिया। तो ये होता है CD। अब इसके बारे में आ, हम types के बारे में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से types होते हैं। तो पहला होता है CD-ROM।
जिसका फुल फॉर्म होता है compact disc read only memory. तो रीड ओनली मेमोरी का मतलब है कि इसमें जो भी डेटा सेव है, रिकॉर्ड है, लिख लिख दिया गया है, उसको हम केवल रीड कर सकते हैं। मतलब कि इस तरीके का, इस टाइप की जो CD होती है, जब इसको बनाया जाता है तो बनाते समय ही इसमें डेटा रिकॉर्ड कर दिया जाता है, लिख दिया जाता है, राइट कर दिया जाता है। उसके बाद इसमें कोई चेंजेस नहीं किए जा सकते, इसको डिलीट नहीं किया जा सकता है, मॉडिफाई नहीं किया जा सकता, इसमें कोई बदलाव नहीं किए जा सकते हैं। मैन्युफैक्चरर ने मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे इसमें जो भी चीज़ें सेव करके रख दी हैं, रिकॉर्ड कर दी हैं, लिख दी हैं, उसको हम केवल पढ़ सकते हैं, रीड ओनली, ठीक है, इसको केवल पढ़ा जा सकता है। तो ये होता है C D ROM, compact disc read only memory. फिर हम बात करते हैं CD-R के बारे में, जिसका फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल या डब्ल्यू ओ आर एम, जिसका होता है राइट वंस रीड मेनी, यानी कि एक बार लिखा जा सकता है और कई बार पढ़ा जा सकता है। ये डिस्क क्या होती है, इसमें हाँ यूज़र को एक फैसिलिटी दी जाती है, एक मौका दिया जाता है कि वो अपने अकॉर्डिंग जो भी डेटा रिकॉर्ड करना चाहता है, स्टोर करना चाहता है, उसमें लिखना चाहता है, वो लिख सकता है और लिखने मतलब राइट करने के बाद उसको फिर कई बार पढ़ सकता है। पर एक बार राइट करने के बाद उस डेटा को ना ही डिलीट किया जा सकता है, ना ही उसमें कोई चेंजेस किए जा सकते हैं, ना ही उसको मॉडिफाई किया जा सकता है। आपको एक मौका दिया जाएगा, यूज़र को एक मौका दिया जाता है, फैसिलिटी दी जाती है कि अपने अकॉर्डिंग जो भी चीज़ें इसमें रिकॉर्ड करना चाहता है वो कर सकता है, पर एक बार करने के बाद फिर इसको केवल रीड किया जा सकता है, ठीक है। तो ये होता है कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल। उसके बाद हम आते हैं CD-RW में, यानी कि कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल। रीराइटेबल में क्या होता है कि इसमें हमारे पास मौका होता है कि डेटा को हम डिलीट कर सकते हैं, फिर से राइट कर सकते हैं, फिर डिलीट कर सकते हैं, यानी कि हम इस, हमें इसमें आ, मतलब इसमें क्या होता है कि हमें कई बार, अनेक बार, हमें बार बार लिखने या पढ़ने का एक फैसिलिटी दी जाती है। जैसे कि हमने देखा था कि CD-R में कि इसमें एक ही बार हमें मौका था लिखने का, राइट करने का, रिकॉर्ड करने का, उसके बाद हम केवल इसमें पढ़ सकते थे, पर इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें हम जितनी बार चाहे, कई बार या आ, हमें इतने मौका दिया जाता है, मल्टीपल टाइम्स हम इसमें आ, जो डेटा है उसको राइट कर सकते हैं, फिर डिलीट कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं, तो इसको रीयूज़ किया जा सकता है अगेन एंड अगेन। तो बाकी जो थी उसमें हमने देखा था कि CD-ROM में हमने केवल पढ़ने मतलब पढ़ा जा सकता है, जैसे कि सॉन्ग्स वगैरह होते हैं, मूवीज़ वगैरह होती हैं, वो जैसी हैं एज इट इज़ हमें देखनी पड़ती है, उसमें हम कोई चेंजेस नहीं कर सकते हैं। पर CD-R में हमने देखा था कि हमें एक मौका दिया गया था कि हम अपने डेटा को स्टोर कर सकते हैं, पर बाद में हम केवल इसको मतलब रीड कर सकते हैं, फिर हम इसको उसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकते। जबकि हमने CD-RW में देखा था कि compact disc rewritable compact disc जो होता है उसमें क्या किया जाता है कि डेटा को हम रीयूज़ कर सकते हैं, बार बार यूज़ किया जा सकता है। जो भी हमारे पास आ, मतलब कई बार इसमें लिख सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, फिर से हम इसमें डेटा को लिख सकते हैं। तो ये एक फैसिलिटी हमें दी जाती है। तो ये होता है CD रीराइटेबल। अब हम बात कर लेते हैं DVD के बारे में। तो DVD का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क या डिजिटल वीडियो डिस्क। तो डिजिटल वीडियो डिस्क कहा जाए या डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क कहा जाए तो दोनों सेम है, यानी कि DVD है। ये भी एक storage device होती है जिसमें कि हम वीडियोस, मूवीज़, म्यूज़िक ये सारी चीज़ें स्टोर करके रखते हैं। और भी चीज़ें हैं जिनको स्टोर किया जाता है, बैकअप फाइल्स वगैरह सेव करनी हो, सॉफ्टवेयर वगैरह स्टोर करनी हो, तो इन सब चीज़ों के लिए हम DVD का यूज़ कर सकते हैं। अगर हम इसकी कंपैरिजन करेंगे CD से तो CD के कंपैरिजन में इसकी कैपेसिटी यानी DVD की स्टोरेज कैपेसिटी CD की कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। और इसमें जो स्टोरेज कैपेसिटी बात की जाए कि DVD की स्टोरेज कैपेसिटी कितनी होती है, तो इसकी स्टोरेज कैपेसिटी 4.7 जीबी से 17 जीबी तक होती है। जैसे CD में हमने देखा था कि 700 एमबी तक इसकी स्टोरेज कैपेसिटी होती है, जबकि DVD में 4.7 जीबी से लेकर 17 जीबी तक होती है। तो ऑब्वियस सी बात है कि DVD की स्टोरेज कैपेसिटी CD से ज़्यादा होती है। तो ये एक है हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने बात की कि ऑप्टिकल डिस्क क्या होता है, इसके types के बारे में बात किया कि CD क्या होता है, DVD क्या होता है, CD के types क्या होते हैं, CD रीड ओनली मेमोरी क्या होता है, CD रिकॉर्डेबल क्या होता है जिसको हम राइट वंस रीड मैनी यानी कि डब्ल्यू आर एम भी कहते हैं। एक होता है CD-RW मतलब कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल। तो ये थ्री types के होते हैं, DVD होता है। तो अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो फिर से आप ये वीडियो देख सकते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे पेन ड्राइव के बारे में, मेमोरी कार्ड के बारे में। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है, अगर आप इसी तरीके की वीडियोस देखना चाहते हैं आगे भी, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। So friends, thanks for watching, have a good day.